हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे nem raj sunda book free lecture series के टॉपिक एग्रीकल्चर एक्सटेंशन के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। Extension, extension derived from Latin word. Extension Latin word से डिराइव्ड हुआ है। ये दो वर्ड से मिलकर बना है, एक्स और टेंसिस। एक्स का मतलब है आउट, टेंसिस का मतलब है स्ट्रेचिंग। मतलब एक्सटेंशन का मतलब क्या है? Out stretching. आउट स्ट्रेचिंग मतलब क्या? इंफॉर्मेशन को फैलाना। मतलब इंफॉर्मेशन को वो लोग जो किसी इंस्टीट्यूशनल जैसे कॉलेज स्कूल में जाकर शिक्षा ग्रहण नहीं कर पाते, उन तक ज्ञान को पहुंचाना क्या कहलाता है? Extension. Education, production of desirable change in human behaviour तो gaining desirable knowledge, attitude and mental manual skills is called education. Education क्या है? ये किसी भी जो ह्यूमन है उसके जो व्यवहार है उसमें डिजायरेबल चेंज लाना। क्या डिजायरेबल चेंज लाना तो कैसे ला-, लाया जा सकता है? नॉलेज गेन करके, एटीट्यूड में चेंज करके, मेंटल स्किल या मैनुअल स्किल सीखकर, तो उसे क्या बोलते हैं? एजुकेशन। मतलब किसी भी ह्यूमन के, अ, जो, अ, बिहेवियर है उसमें डिजायरेबल चेंज लाना नॉलेज गेन करके, एटीट्यूड के द्वारा या कोई भी स्किल सिखाकर, उसे क्या बोलते हैं? Education. Classification of communication according to use and nature of contact. Use and nature of contact के आधार पर क्लासिफिकेशन कमीशन का देखते हैं हम। ये तीन टाइप का होता है, individual contact method, group contact method और मास कॉन्टेक्ट। सबसे पहले हम बात करते हैं individual contact method. Contact is face to face और person to person. Individual contact method में क्या होता है कि फेस टू फेस या पर्सन टू पर्सन कॉन्टेक्ट होता है। It is very effective in teaching, quantum of feedback available is very high but slow communication. इसमें क्या होता है कि हम प्रत्येक व्यक्ति से जाकर पर्सन टू पर्सन मिलते हैं, इसलिए बहुत वेरी इफेक्टिव होती है क्योंकि हम वहाँ पे आसानी से जान सकते हैं कि उसकी प्रॉब्लम क्या है, उसकी धारणा क्या है किसी मेथड को अपनाने के बारे में, तो ये बहुत इफेक्टिव रहती है। Quantum of feedback available is very high, इसमें जो फीडबैक मिलते हैं वो भी बहुत अधिक मात्रा में मिलते हैं। हाई बट स्लो कम्युनिकेशन, लेकिन हम पर्सन टू पर्सन जाएंगे तो ये टाइम बहुत ज़्यादा कंज्यूम कर लेगा, तो ये स्लो कम्युनिकेशन मेथड है। एग्जाम्पल इसके फार्म एंड होम विजिट, उसके खेत पर जाकर या उसके घर पर जाकर विजिट करके बात करना, पर्सनल कॉन्टेक्ट करना, टेलीफोन कॉल करके बात करना, ऑफिस कॉल करना, पर्सनल लेटर पहुंचाना या फिर रिजल्ट डेमोन्स्ट्रेशन। रिजल्ट डेमोन्स्ट्रेशन मतलब क्या होता है? डेमोन्स्ट्रेशन क्या होता है? किसी भी चीज़ को दिखाना, शो करना किसी के भी सामने। और रिजल्ट डेमोन्स्ट्रेशन क्या है कि जो लोग हैं उनको नई मेथड को एडॉप्ट करने के लिए जो भी सुपीरियर रिजल्ट है उसको दिखाना, दो रिजल्ट के बीच में कंपैरिजन करके दिखाना कि ये बेस्ट है, तो रिजल्ट देखकर वो लोग अपनाते हैं उसको। ग्रुप कॉन्टेक्ट मेथड, एक group of two to thirty percent पर लोगों का एक ग्रुप होता है, उसको बोलते हैं, उसमें कॉन्टेक्ट करते हैं तो ग्रुप को।
Common interest. Group किसका बनता है? जो कॉमन इंटरेस्ट के जो लोग होते हैं उनके बीच में ग्रुप बनाया जाता है। इसमें भी फेस टू फेस कॉन्टेक्ट होता है। इसके अंदर क्या आते हैं? Symposium, discussion, lecture, tour, field days, method demonstration, conference, school, seminar. अब हम देखिए कॉन्फ्रेंस। कॉन्फ्रेंस क्या होता है कि एक बड़ी सभा जिसमें लोग प्रस्तुति देते हैं, अपने विचार रखते हैं, उनमें लोगों को समझाया जाता है। और सिम्पोसियम जो होता है वो कम्युनिकेशन का ही, जो अपना कॉन्फ्रेंस है उसका ही एक छोटा रूप होता है। इसमें क्या होता है कि लोग किसी भी विशेष टॉपिक पर चर्चा करते हैं, ये छोटे टाइप का होता है। लेक्चर मतलब लेक्चर जो दिए जाते हैं, फील्ड डेज, टूर करना फील्ड पर, मेथड डेमोन्स्ट्रेशन। मेथड डेमोन्स्ट्रेशन क्या होता है? मेथड डेमोन्स्ट्रेशन का बेसिक प्रिंसिपल क्या है? लर्निंग बाय डूइंग, मतलब करके सीखना। ये शॉर्ट टाइप का डेमोन्स्ट्रेशन होता है। इसका मेन पर्पस होता है कि कोई भी स्किल प्रोवाइड करना। इसमें क्या होता है कि किसानों को कुछ करके दिखाया जाता है कि आप इस तरह से करिए तो आपके लिए बेस्ट होगी। मतलब जो मेथड है उसको अप्लाई करके दिखाया जाता है, उसको बोलते हैं मेथड डेमोन्स्ट्रेशन। ये बहुत ही इफेक्टिव होती है। थर्ड है mass contact, more than thirty percent. अगर एक ग्रुप में तीस से ज़्यादा पर्सन है तो वो मास बन जाएगा, मास कॉन्टेक्ट होगा वहाँ पे। It is more useful for making people aware for the new agriculture technology quickly. मतलब किसी भी टेक्निक को अगर जल्दी ज़्यादा लोगों तक पहुंचाना है तो मास कॉन्टेक्ट सबसे बेस्ट होता है। इसके एग्जाम्पल है बुलेटिन के द्वारा, लीफलेट, बुकलेट, फोल्डर के द्वारा, या न्यूज़पेपर में कोई भी खबर पहुंचा दी तो बहुत लोगों तक पहुंच जाएगी। मैगजीन, जनरल, एग्जीबिशन, एग्जीबिशन किसी भी प्रदर्शनी लगा दी हमने वहाँ पे तो भी लोग देखेंगे। टेलीविजन, अगर टेलीविजन में उसका एड वगैरह दे दिया तो लोगों तक जल्दी पहुंचेगी। रेडियो, फेयर्स, मेले वगैरह उसको प्रदर्शन लगा के, पोस्टर छपवा के, सिनेमा में दिखा के, ड्रामा एंड सॉन्ग के द्वारा। Important project and associate person. हम देखते हैं कुछ प्रोजेक्ट और उनसे एसोसिएट, एसोसिएट पर्सन्स के बारे में, कौन से ईयर में वो चालू हुए थे, उनको किसने स्टार्ट किया था। Gurgaon project. Gurgaon project F L Bryne के द्वारा 1920 में स्टार्ट किया गया था। गुड़गांव प्रोजेक्ट के गुड़गांव हरियाणा में स्टार्ट हुआ था। इसमें क्या था कि जो भी पिछड़े लोग हैं उनका क्या जो प्रैक्टिकल नॉलेज है उसको बढ़ाना, उनका विकास करना। इस उद्देश्य में क्या था कि जो गुड़गांव में जो एफ एल ब्रायने जी हैं उन्होंने बताया था कि कृषि उत्पादन, इसका उद्देश्य था कि कृषि उत्पादन में वृद्धि करना, जो सामाजिक और धार्मिक कार्यों में धन की बर्बादी को रोकना, स्वास्थ्य जो स्वास्थ्य स्तर सुधार करना, महिलाओं की भागीदारी को बढ़ाना, ये इसके मेन उद्देश्य थे। Shanti Niketan. Shanti Niketan initially started in eight village of West Bengal by M D Tagore. M D Tagore के द्वारा शुरुआत में इसको वेस्ट बंगाल के, पश्चिमी बंगाल के आठ गांवों में शुरू किया गया था शांति निकेतन। नेक्स्ट है श्री निकेतन। श्री निकेतन रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा 1921 में स्टार्ट किया गया था। श्री निकेतन जो है वो रविन्द्रनाथ टैगोर, इसमें भी यही था कि जो पिछड़े लोग हैं उनका विकास करना। इसके उद्देश्य क्या थे कि ग्रामीण लोग जो उनके ज्ञान में वृद्धि करना, ग्रामीण लोगों की मदद के लिए गांव में कुटीर उद्योग स्थापित करना, लोगों को नई नई तकनीक अपनाने के लिए प्रेरित करना जिससे उनका विकास हो सके।
Rural reconstruction scheme, rural reconstruction scheme Daniel Hamilton के द्वारा 1903 में दी गई थी। Marthandam project Spencer Hatch 1921, Marthandam project को स्पेंसर हैच के द्वारा 1921 में दिया गया था। मार्थेंडम प्रोजेक्ट क्या है कि मार्थेंडम एक प्लेस था जहाँ के लोग क्या होते बहुत पिछड़े हुए थे, वो केवल नारियल और चावल ही उगाते थे। तो ये मार्थेंडम प्रोजेक्ट चला गया स्पेंसर हैच के द्वारा कि जिससे क्या हो सके कि उनका विकास हो सके, चावल के अलावा और भी क्रॉप वगैरह उगाए। इस प्रोजेक्ट में जो था मार्थेंडम प्रोजेक्ट, इसमें 40 गांवों को सम्मिलित किया गया था। इसका मेन उद्देश्य था क्या था कि ईसाई धर्म जो है उसका प्रचार करना, ये क्रिश्चियन जो चर्च वगैरह थे उसके साथ मिलकर चलाई गई थी। इसमें लोगों का आध्यात्मिक विकास, शारीरिक विकास, मानसिक विकास और इसके अलावा सामाजिक और आर्थिक विकास भी करना इसका उद्देश्य, लेकिन मेन उद्देश्य था इसका ईसाई धर्म को बढ़ावा देना। नेक्स्ट है सेवाग्राम। श्री महात्मा गांधी द्वारा 1920 में इसे स्टार्ट किया गया था। सेवाग्राम जो है सेवाग्राम से एक्सटेंड होकर वर्धा तक फैला था। सेवाग्राम प्रोजेक्ट देखो महात्मा गांधी के जो आइडियल उद्देश्य थे उनके, उस पर आधारित था। इसमें क्या था कि इसके उद्देश्य क्या था कि जो खादी के कपड़े हैं उनका उपयोग को बढ़ावा देना, जो स्वास्थ्य कर्मी है उनके स्वास्थ्य कार्यक्रम जो होते हैं उनकी शुरुआत करना, महिला के कल्याण करना, पिछड़े वर्ग के जो लोग हैं उनका उन, उनका उत्थान करना, गाँव में स्वच्छता की शुरुआत करना, स्वच्छता के लिए अलग अलग कार्यक्रम चलाना, ये सेवाग्राम के उद्देश्य थे। नेक्स्ट है Etawah pilot project. Etawah pilot project Etawah UP से स्टार्ट किया गया था। ये अल्बर्ट मेयर द्वारा 1948 में शुरू किया गया था। इटावा पायलट प्रोजेक्ट क्या है कि इस, ये क्या था, इनिशियली 64 विलेज में इसको स्टार्ट किया गया था। इसको एवरेज डिस्ट्रिक्ट प्लान भी कहा जाता है इटावा पायलट प्रोजेक्ट को। इटावा पायलट प्रोजेक्ट में मेन उद्देश्य था कि यह देखना कि परिणाम अगर हम किसी गाँव में, एक मतलब गाँव सेलेक्ट किए गए थे कि इन गाँवों में अगर इसको अपनाते हैं इस, तो कितनी जल्दी उसके रिजल्ट प्राप्त होते हैं, ग्रामीणों का विश्वास हासिल करना इस प्रोजेक्ट के द्वारा ताकि नई नई वहाँ पे मेथड लाई, लाई सके और लोगों को सिखाया जा सके, ग्रामीणों स्वयं सहायता की भावना का निर्माण करना कि खुद की हेल्प करें, जो खुद की हेल्प करना चाहता है उसकी हेल्प करें। और इसको पायलट क्यों कहा गया, क्योंकि इसी के द्वारा जो कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट शुरू किया गया था 1952 में, उसके शुरुआत का यहाँ पे से हिंट मिल गई थी, इसलिए इसको इटावा पायलट प्रोजेक्ट कहा जाता है। नेक्स्ट है नीलोखेड़ी एक्सपेरिमेंट। नीलोखेड़ी एक्सपेरिमेंट और मजदूर मंजिल, ये दोनों दिए गए थे एस के डे के द्वारा 1948 में और मजदूर मंजिल दिया गया था एस के डे के द्वारा 1947 में। नीलो Mazdoor Manzil, it is concept for Nilokheri project rehabilitation to 7000 immigrant from Pakistan. देखो नीलोखेड़ी प्रोजेक्ट में जो था उसका मेन पर्पस था क्या था कि जो वेस्ट पाकिस्तान से 7000 लोग आए हैं उनको बेहतर, उनको मतलब क्या होगा जो बेघर हो गए थे उन्हें क्या करना, घर में विस्थापित करना, मतलब उन्हें नई जगह देना रहने के लिए। मजदूर मंजिल क्यों चलाया गया था कि जो नीलोखेड़ी है वहाँ पे नई जगह बनाना उन लोगों के रहने के लिए, उन्हें आवश्यक चीजें प्रोवाइड करना, वहाँ पे लोगों को ट्रेनिंग देना एग्रीकल्चर रिलेटेड, तो वहाँ पे अलग अलग शॉप खोली जा गई, जैसे laundry shop, soap making shop, जैसे लोगों को काम मिल सके, उनकी ज़रूरत की चीज़ें वहाँ पे मिल सके। कॉलोनी बनाई गई, उनमें स्कूल खोले गए ताकि लोगों को शिक्षा मिल सके। डेयरी बनाई गई, पोल्ट्री पिगरी फार्म खोल दिए गए यहाँ पे, मतलब जो भी सात हजार लोग हैं उनको वहाँ पे सारी सुविधा मिल जाए और वह वापस वहाँ से वहाँ पे सेटल हो जाए अच्छे से। फिरका डेवलपमेंट, फिरका डेवलपमेंट टी प्रकाशन के द्वारा 1946 में दिया गया था। फिरका डेवलपमेंट क्या है, ये जो इंडिपेंडेंस है उसके पहले का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट था ये फिरका डेवलपमेंट। ये 34 विलेज में शुरू किया गया था और ये एक्सटेंड होकर 50 विलेज तक फैल गया था। फिरका डेवलपमेंट का उद्देश्य क्या था कि समग्र रूप से जो ग्रामीण की समस्या है उनको निपटाना, ग्रामीणों में संचार, जल आपूर्ति के विकास के लिए अल्पकालीन योजनाएं तैयार करना, जो कृषि है, सिंचाई, पशुधन है, उनके सुधार, उनके जो मतलब रिसोर्स है उनमें सुधार करना, लोगों को आत्मनिर्भर बनाना, कुटीर उद्योगों का गाँवों में विकास करना, ये फिरका डेवलपमेंट के उद्देश्य थे। कम्युनिटी डेवलपमेंट, कम्युनिटी डेवलपमेंट 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन गांधी जयंती के उपलक्ष्य में इसको स्टार्ट किया गया था। कम्युनिटी डेवलपमेंट की जो, एक जो इसकी जो थीम है वो यूएसए से आई थी। कम्युनिटी डेवलपमेंट का उद्देश्य क्या था कि इसकी शुरुआत कहाँ हुई थी? इसकी शुरुआत हुई थी 15 पायलट प्रोजेक्ट से इसे स्टार्ट किया गया था। 3 ब्लॉक में 300 गांवों में और चार सौ पचास, पाँच, चार सौ से पाँच सौ स्क्वायर मिली एरिया में इसको चालू किया गया था। इसमें लगभग जो शुरुआत में 2 लाख पॉपुलेशन को इसमें ऐड किया गया था। इसमें 55 कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट स्टार्ट किए गए थे। इसमें क्या था कि इसका उद्देश्य क्या था कि जो ग्रामीण लोग हैं उनका समग्र विकास करना, उन्हें नई नई परियोजना जिसमें कृषि, पशुपालन, सिंचाई हो गई, सहकारिता, सार्वजनिक शिक्षा, उद्योग आदि शामिल है वहाँ पे, मतलब उन सबका डेवलपमेंट करना क्या था, कम्युनिटी डेवलपमेंट। नेक्स्ट है national extension service. National extension service 2 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को स्टार्ट की गई थी। नेशनल एक्सटेंशन सर्विस क्या थी कि जो अपना था कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम, उसकी सक्सेस के बाद गवर्नमेंट में इसे बढ़ाने के, मतलब जो कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम था इसको और क्षेत्रों में फैलाने के लिए, पूरे इंडिया में फैलाने के लिए नेशनल एक्सटेंशन सर्विस की शुरुआत की गई। लेकिन इसमें जो फाइनेंस था वो कम यूज किया गया था, पीपल भी इसमें कम लगाए गए थे, और मतलब कम फाइनेंस और कम पीपल को जोड़ के ज़्यादा इसका प्रचार करना, यही था नेशनल एक्सटेंशन सर्विस। नेक्स्ट है Indian village scheme. Indian village scheme T Moser, B N Gupta द्वारा 1945 में दी गई थी। Young farmer association P Deshmukh के द्वारा दिया गया था। Father of extension, father of extension कौन है? जेपी लिगेंस है। और father of extension in India है K N Singh. National demonstration scheme, national demonstration scheme Kalwar and Subramaniam के द्वारा दिया गया था।
ये फ्रंट नेशनल डेमोन्स्ट्रेशन, डेमोन्स्ट्रेशन मतलब क्या कि किसी भी चीज़ को करके लोगों के सामने दिखाना, उसको बोलते हैं डेमोन्स्ट्रेशन। और नेशनल डेमोन्स्ट्रेशन एक फ्रंट लाइन डेमोन्स्ट्रेशन है। Model village given by model village Daniel Hamilton के द्वारा 1903 में दिया गया था। IADP intensive agriculture district programme जुलाई 1960 में ये प्रोजेक्ट शुरू हुआ था। आईएडीपी क्या था कि इसको पैकेज प्रोग्राम भी कहा जाता है। ये क्या सिलेक्टेड डिस्ट्रिक्ट में चालू किया गया था, पहले शुरुआत में सिलेक्टेड डिस्ट्रिक्ट में शुरू किया गया था, बाद में ये पूरे स्टेट, स्टेटों में फैल गया। इसका मेन उद्देश्य इसमें क्या था, प्रारंभ में 7 जिले ही शामिल थे। इसका मेन उद्देश्य क्या था कि कृषि उत्पादकता में वृद्धि करना और उसके साथ साथ ही लोगों का आर्थिक विकास करना, जिससे समाज का कल्याण हो सके। नेक्स्ट है ICDP intensive cattle development project. ये प्रोजेक्ट शुरू हुआ था 1963-64 में। नेक्स्ट है intensive agriculture area programme IAAP। IAAP क्या है कि आईएडीपी जो है उसमें कुछ कमियां भी थी, लेकिन उसकी कमी के बावजूद भी उसको एक्सटेंड करने के लिए intensive agriculture area programme start किया गया। इंटेंसिव एग्रीकल्चर प्रोग्राम जो है ये मार्च 1964 में स्टार्ट हुआ था। इसमें क्या था कि जो आईएडीपी में जो लागत थी हमारी, जो लोग थे उनको कम कर दिया गया, लागत को भी कम कर दिया गया। उसके और साथ में क्या किया जाए इसको कि पूरे देश के सभी क्षेत्रों में फैलाना, कृषि की जो उन्नत प्रौद्योगिकी है, जो नई नई टेक्निक है उनका विस्तार करना। ये शुरू में 114 जिलों में शुरू गई थी, लेकिन इसको लास्ट में विस्तारित करके 150 जिलों में इसका विस्तारित कर दिया गया। High yield variety programme, high yield variety programme 1966 में शुरू हुआ था। ग्रीन रिवॉल्यूशन, ग्रीन रिवॉल्यूशन कब आई थी? 1966-67 में। DPAP drought prone area programme, drought prone area programme 1970 में शुरू किया गया था। इसमें क्या था कि जो भी सूखे गैर कृषि भूमि है, जल निकासी लाइनों पर ध्यान केंद्रित करना, मतलब जहाँ पे भी सूखे की प्रॉब्लम होती है वहां पे इस प्रोग्राम को चालू किया गया था। इसका ध्यान मतलब इस, इसका उद्देश्य क्या था कि नमी को संरक्षित करना, इसके लिए नए नए कार्यक्रम जैसे कृषि वानिकी, चारागाह स्थापित करना, बागवानी की फसलें लगाना, पानी के बचाव की जो मेथड्स है उनको अपनाना, मतलब कुल मिला के इसमें ऐसा था कि जो सूखा है उसको पड़ने से रोकना, पानी को बचा के रखना। इसके उद्देश्य क्या थे कि सूखे के प्रभाव को कम करना, आर्थिक विकास एवं रोजगार सृजन करना, वाटर सेट बनाने भूमि में और जल की वनस्पति लगाए लगाना, जिससे क्या हो सके पानी का संरक्षण हो सके। Training and visit system T and V system, training and visit system 1974 में डेनियल बेनियर के द्वारा चालू किया गया था। ट्रेनिंग एंड विजिट सिस्टम ये सबसे पहले स्टार्ट हुआ था इंडिया में, राजस्थान में, और वर्ल्ड में हम देखें तो इसकी शुरुआत टर्की में हुई है। ट्रेनिंग एंड विजिट सिस्टम को बास्टर एंड बेनर सिस्टम भी कहते हैं। ट्रेनिंग एंड विजिट सिस्टम में क्या होता है कि किसानों को ट्रेनिंग दी जाती है, उन्हें नए नए फार्म पे विजिट किया जाता है। इसमें क्या करते हैं, किसानों को ट्रेनिंग देकर नई नई टेक्निक जो है वो सिखाई जाती है, खेती करने की अलग अलग विधियां सिखाई जाती है।
नेक्स्ट है C A D P, command area development programme 1974 में स्टार्ट हुआ था। I R D P, integrated rural development programme, ये 1978 में स्टार्ट हुआ था। Integrated development programme, rural development programme क्या है कि जब, अ, गरीबी रेखा से नीचे जो लोग जीवन यापन कर रहे हैं उनको सब्सिडी देकर उनके जीवन में सुधार करना, उन्हें रोजगार के अवसर उपलब्ध कराना, ये क्या था? I R D P. I R D P, TRYSEM, D W S C R A, Sitra इत्यादि मर्ज इनटू, इन चा-, चारों को मर्ज करके S G S I Swarna Jayanti Gram Swarozgar Yojana 1999 में चलाई गई थी। इसमें हम देखते हैं कि जो ट्राइजेम है, ट्राइजेम का फुल फॉर्म, ट्राइजेम क्या है? Training to rural youth for self employment. इसमें क्या करते हैं, जो 18 से 35 साल के जो युवा होते हैं, ग्रामीण युवा, उनको प्रशिक्षित किया जाता है, उनको जो तकनीकी है, नई नई तकनीकी वो सिखाई जाती है, उनका शारीरिक, इसका उद्देश्य क्या था, उनका शारीरिक विकास करना, उनको स्वरोजगार के अवसर उपलब्ध कराना, उम, उनको नई नई तकनीकी सिखाकर उनके, उनके द्वारा मतलब जो बेरोजगारी उसको खत्म करना और उनके रोजगार के अवसर उपलब्ध कराना। नेक्स्ट है lab to land programme. Lab to land programme 1 जुलाई उन्नीस सौ उनासी को स्टार्ट हुआ था। लैब टू लैंड प्रोग्राम को आईसीआर द्वारा लॉन्च किया गया था। आईसीआर की गोल्डन जुबली ईयर 1979 में इसको लॉन्च किया गया था। लैब टू लैंड प्रोग्राम में क्या है, जो छोटे मार्जिनल भूमिहीन मजदूर है, एस टी एस सी जनजाति के जो लोग हैं, उनकी आर्थिक स्थिति में सुधार करना इसका मुख्य उद्देश्य था। इसमें क्या कहते हैं, जो के वी के है, नई नई यूनिवर्सिटी के द्वारा जो नई नई टेक्निकें निकाली जाती है, उनका लोगों को, लोगों तक पहुंचाना, मतलब लैब टू लैंड मतलब क्या, लैब से जो टेक्निक डेवलप की जा रही है उनको लोगों तक ट्रांसफर करना, लोगों को नई नई तकनीक सिखाकर उनका आर्थिक और सामाजिक विकास करना। नेशनलाइजेशन ऑफ बैंक, बैंक का नेशनलाइजेशन कब हुआ था? 1969 में। 1969 के टाइम पे चौदह, चौदह बैंक का नेशनलाइजेशन किया गया था और फिर 1980 में 6 बैंक का और नेशनलाइजेशन कर दिया गया। नेक्स्ट हम बात करते हैं which program is known as package program. IADP, intensive agriculture district programme को पैकेज प्रोग्राम कहा जाता है। Extension is a extension two way message मतलब क्या कि रिसर्चर से फार्मर तक और फार्मर से रिसर्चर तक जो, अ, मैसेज का फ्लो है वो होना क्या कहलाता है, extension. Concept of demonstration, demonstration का concept doctor Simon and Knapp के द्वारा दिया गया था। डेमोन्स्ट्रेशन मतलब क्या, किसी भी चीज को करके दिखाना, learning by doing, seeing by doing. इसमें दो टाइप के डेमोन्स्ट्रेशन होते हैं, रिजल्ट डेमोन्स्ट्रेशन और method demonstration. Seeing by believing मतलब देख के सीखना, उस पर विश्वास करना, और मेथड डेमोन्स्ट्रेशन का मेन प्रिंसिपल क्या है, लर्निंग बाय डूइंग, मतलब सीख करके सीखना। Father of extension, father of extension in India, India में फादर ऑफ एक्सटेंशन कौन है, के एन सिंह, और अगर वर्ल्ड में देखेंगे तो JP Liggins. Manage, national institute of agriculture extension and manage, manage का स्थापना कहाँ की गई, हैदराबाद में 1986 में।
कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट के बारे में देखते हैं। NREGA was enacted in September 2005 and came into force in 2 February 2006। जो national rural employment guarantee act है वो, अ, जो एक्ट पास हुआ था ये पार्लियामेंट में कब, सितंबर 2005 में, लेकिन ये, अ, लागू कब हुआ था, 2 फरवरी 2006 से। जो नरेगा है इसका नाम 2 अक्टूबर 2009 को गांधी जयंती के उपलक्ष्य में इसका नाम बदलकर मनरेगा कर दिया गया, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act. ने नरेगा क्या है कि नरेगा एक स्कीम है जिसमें जो ग्रामीण इलाकों में जो पिछड़े हुए लोग हैं उनको 100 दिन के रोजगार की गारंटी उपलब्ध कराना, मतलब उनको मिनिमम 100 दिन रोजगार दिया जाता है। इस, अ, मनरेगा के बारे में हम देखते हैं पूरा, तो इसमें जो कौन से लोगों को इसमें शामिल किया गया था जिसके पास कोई क्वालिफिकेशन, मतलब अनस्किल्ड पर्सन को इसमें, अ, रोजगार दिया जाता है, जिनके कोई पास कोई क्वालिफिकेशन नहीं होता है उन्हें भी इसमें रोजगार दिया जाता है। शुरुआत में इसको 200 डि-, डिस्ट्रिक्ट में सिलेक्ट किया गया था, लेकिन अब तो यह पूरा इंडिया में काम करता है। इसमें क्या रहता है कि जो एप्लीकेंट है उसको 5 किलोमीटर अपने घर, जो उसका घर है उसके 5 किलोमीटर के दायरे में ही उसको काम प्रोवाइड किया जाता है। और अगर 15 दिन तक कोई भी काम अगर गवर्नमेंट उसको प्रोवाइड नहीं करा पाई तो उसको जो अनस्किल्ड, अनस्किल्ड भत्ता दिया जाता है। ये क्या करता है कि इसको लागू कौन करता है, इसको जो मैनेज करता है पूरा पंचायत के द्वारा, ग्रामीण क्षेत्र में पंचायत के द्वारा मैनेज किया जाता है कि जो मिडिल मैन है वो जो गरीब लोग हैं उनका पैसा नहीं खा सके। The role of extension education in India is performed by State Agriculture University. Extension education का रोल इंडिया में स्टेट एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के द्वारा परफॉर्म किया जाता है। Person acting as a connecting link between higher department official and farming community known as village extension worker. वह पर्सन जो अपना हायर डिपार्टमेंट के ऑफिसर और फार्मिंग कम्युनिटी के बीच में एक लिंक का काम करता है उसे बोलते हैं विलेज एक्सटेंशन वर्कर। मतलब क्या करते हैं, जो भी रिसर्चर है हायर डिपार्टमेंट के ऑफिसर उनके द्वारा जो भी मैसेज पहुंचाया जाता है उसको फार्मर्स तक पहुंचाता है और जो फार्मर की समस्या है उनको हायर डिपार्टमेंट तक पहुंचाता है। ये मतलब दोनों के बीच में क्या करता है, एक लिंक का काम करता है। ये विलेज का एक्सटेंशन वर्कर होता है जो विलेज वाले जो है उनकी भाषा को भी जानता है, उनकी जो लैंग्वेज उनको अच्छे से समझता है और ये जो उसको ट्र-, मतलब ट्रांसलेट करके जो बातें हैं वो सब कहाँ तक पहुंचाता है, वो डिपार्टमेंट तक पहुंचाता है। A demonstration which show the value और कहाँ ऐसे so of the new practice is result demonstration. Result demonstration क्या है? वह डेमोन्स्ट्रेशन जो कोई भी नई प्रैक्टिस है उसके वैल्यू और वर्थ को शो करता है उसको बोलते हैं result demonstration. A process of initiating a conscious and purposeful action is called as motivation. Agriculture extension worker is a messenger man. Agriculture extension worker के मैसेंजर मैन मैसेज पहुंचाता है। Extension teaching is horizontal. Extension teaching क्या होती है? हॉरिजॉन्टल होती है। हॉरिजॉन्टल मतलब क्या कि ये टू वे होती है, मतलब ऐसे टीचर से फार्मर, टीचर फार्मर को सिखाते हैं और कुछ कुछ चीजें जो है फार्मर टीचर को भी सिखाता है, इसलिए क्या है हॉरिजॉन्टल है।
Institutionalized, chronologically graded and hierarchy structure education system is formal education. Formal education क्या होता है कि जो किसी इंस्टीट्यूट के अंदर दिया जाता है, मतलब जैसे कॉलेज के अंदर, स्कूल के अंदर जो नॉलेज दिया जाता है उसको बोलते हैं इंस्टीट्यूशनलाइज्ड नॉलेज। क्रोनोलॉजिकली ग्रेडेड मतलब क्या कि इसमें सब कुछ एक सीक्वेंस से चलता है। जैसे हम देखते हैं कि हमारा कोई सिलेबस है तो उसमें डिसाइड रहता है कि इसके बाद जैसे कॉलेज स्कूल का कोई सिलेबस रहता है, रहता है कि ये फर्स्ट चैप्टर है, उसके बाद सेकंड चैप्टर पढ़ाया जाएगा, उसके बाद थर्ड चैप्टर पढ़ाया जाएगा, मतलब इसे एक लाइन टू लाइन चलता है। इसमें एक हिरार्की भी रहती है कि मतलब इसमें क्या रहता है कि जैसे फर्स्ट क्लास उसने पास कर ली, उसके बाद ही उसको सेकंड क्लास में प्रमोट किया जाएगा, तो वही क्या होता है फॉर्मल एजुकेशन, मतलब सब कुछ सीक्वेंस चलता है, सब कुछ डिसाइड होता है। Sensory situation is more in, sensory situation more कहाँ पे होती है, इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन में। ओवर एडॉप्शन में due to insufficient knowledge. Over, over adoption किस वजह से हो जाता है, इनसफिशिएंट मतलब पर्याप्त नॉलेज नहीं है तो वहाँ पे ओवर एडॉप्शन। ओवर एडॉप्शन मतलब क्या कि किसी भी तकनीक को, किसी भी चीज को ज्यादा मात्रा में अपना लेना। जैसे हम बात करें कि हमारे जो सोइल है उसमें पेस्टिसाइड, फर्टिलाइजर का यूज करना चाहिए, लेकिन किसान को अगर पूरा नॉलेज नहीं है तो उसको अगर मतलब जैसे पचास, अ, पचास किलोग्राम की यूरिया की बोरी की ही आवश्यकता है उसको, लेकिन वो क्या करता है कि उसका आवश्यकता नहीं है तो उसने दो बोरी डाल दी। मतलब कुछ भी क्या होता है कि उसका अगर पूरा नॉलेज नहीं है और तो वो ज़्यादा यूज कर लेगा तो उसकी यील्ड भी नहीं बढ़ेगी और उसका खर्चा बढ़ जाएगा, उल्टा उसमें लॉस हो जाएगा। Farmers manage, farm management is a farm management intra farm science है। Farmers obtain short term loan from central cooperative bank. Farmers जो है वो शॉर्ट टर्म लोन कहाँ से लेते हैं, सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक्स के द्वारा। शॉर्ट टर्म लोन्स क्या है, शॉर्ट टर्म लोन जो होते हैं वो एक से डेढ़ साल के लिए दिए जाते हैं या क्रॉप के लिए दिए जाते हैं, mainly short term loans. The most effective approach for personal contact, personal contact का मोस्ट इफेक्टिव अप्रोच है टेलीफोन। टेलीफोन सबसे इफेक्टिव है क्योंकि जैसे अगर, अ, हम होम या फॉर्म भी विजिट करते हैं वो भी इफेक्टिव है, लेकिन हम जैसे उसके घर पे गए वो हमें वहाँ पे मिला नहीं, लेकिन टेलीफोन कॉल करके तो हम उससे आसानी से बात कर सकते हैं किसी भी टाइम पे, इसलिए सबसे इफेक्टिव है। The accepted way of eating, mating fox, wooing, training the young, supporting the aged, it is all का custom. Which is audio visual aid, puppet show. Puppet show एक ऑडियो विजुअल एड है। ऑडियो विजुअल मतलब क्या, जिसको हम देख भी सकते हैं और जिसको हम सुन भी सकते हैं। पपेट शो मतलब क्या होता है, कठपुतली वाला शो। कठपुतली वाला शो में आपने देखा है कि उसमें वो कठपुतली जो होती है वो एक्टिंग कर रहती है, उसमें पीछे से आवाजें भी आती रहती है, तो इसको बोलते हैं audio visual aid. The most influence type of demonstration है, सबसे ज्यादा प्रभावित करने वाला डेमोन्स्ट्रेशन कौन सा है, मेथड डेमोन्स्ट्रेशन। क्योंकि यहाँ पे क्या रहता है, learning by doing, learning by doing इसका प्रिंसिपल रहता है। इसमें क्या करता है कि आदमी कर, जो व्यक्ति होता है वो करके सीखता है, तो ये क्या होता है, सबसे ज्यादा इन्फ्लुएंस करता है। Training and visit system was first introduce in the state of, training और विजिट सिस्टम सबसे पहले इंट्रोड्यूस हुआ था राजस्थान में, और वर्ल्ड में हम बात करें तो टर्की में। फादर ऑफ सोशियोलॉजी, सोशियोलॉजी के फादर है Auguste Comte. The constitutional 73rd Amendment Act 1992 come in force to provide constitutional status to the Panchayati Raj system in the year 1993.
जो पंचायती राज सिस्टम है वो 73 अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा उसको लाया गया था, 1993 में लागू हुआ था। Which one is a non formal education? इसमें से कौन सी नॉन फॉर्मल एजुकेशन? तो एग्रीकल्चर एक्सटेंशन एजुकेशन है वो जो नॉन फॉर्मल एजुकेशन है। नॉन फॉर्मल एजुकेशन मतलब क्या कि इसमें किसी भी इंस्टीट्यूट में नहीं दिया जाता है, इसमें कोई भी सिलेबस फिक्स नहीं होता है, तो ये क्या है? Non formal education. Extension education क्या आता है कि कॉलेज स्कूलों के बाहर खेतों में कहीं भी लोगों को इकट्ठा करके नॉलेज दे दिया जाता है। The two important principle of extension education are participation and leadership. Extension के मेन इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल क्या है? पार्टिसिपेशन और लीडरशिप। लीडरशिप मतलब क्या कि वह लीडर जो किसी लीडरशिप क्वालिटी होनी चाहिए किसी भी अंदर, कि वह क्या होता है कि जो लोग हैं उनको आसानी से सिखा सके, अपनी पूरी टीम को मैनेज कर सके, वो कहती है लीडरशिप। पार्टिसिपेशन मतलब क्या कि हमने किसी भी गांव में कोई भी जैसे प्रोग्राम रखा है लोगों को, किसानों को सिखाने के लिए, तो वहाँ पे जो लोग किसान पार्टिसिपेट करते हैं बोलते हैं पार्टिसिपेशन, मतलब किसानों का पार्टिसिपेशन होना जरूरी है। लेकिन लीडर पहुंच भी गया, वो बहुत अच्छा लीडर भी है, लेकिन किसान वहाँ पे पहुंचे ही नहीं तो किसको सिखाएगा? और अगर किसान वहाँ पे पहुंच गए और सिखाने वाला अच्छा नहीं है तो भी कोई मतलब नहीं, किसान कुछ सीख ही नहीं पाएगा। तो मतलब इसके दो प्रिंसिपल है, पार्टिसिपेशन भी लोगों का अधिक होना चाहिए और लीडरशिप क्वालिटी भी जो लीडर है उसकी अच्छी होनी चाहिए। नेक्स्ट हम बात करते हैं cooperative society is basic institute of social economic growth of villagers. Cooperative society क्या है? बेसिक इंस्टीट्यूट है socio economic growth of villagers के लिए। Skill development, improve skill through method demonstration. Method demonstration में क्या करता है कि आदमी करके सीखता है, लर्निंग बाय डूइंग होता है इसमें। तो इसके लिए स्किल डेवलपमेंट सबसे ज्यादा किसके थ्रू होती है? मेथड डेमोन्स्ट्रेशन के द्वारा। Categories of new innovation adopter. Adopter की कैटेगरी हम देखते हैं कि वो किस तरह से जो न्यू आइडियाज आते हैं, जो न्यू टेक्निक आती है, उनको किस, कौन किस तरह से अपनाता है, किस टाइम पे कौन अपनाता है, उसकी कैटेगरीज में दी गई है। पांच टाइप के होते हैं, innovators, early adopter, early majority, late majority और लेगार्ड्स। इनोवेटर्स मतलब क्या कि एडॉप्ट इमीडिएटली, मतलब जैसे भी कोई टेक्निक आई या कोई भी न्यू आइडिया उसको तुरंत अपना लेते हैं। इनको वेंचर्स हम भी बोलते हैं। ये टोटल पॉपुलेशन जो है उसके सिर्फ 2.5% होते हैं जो तुरंत अपना लेते हैं। अर्ली एडोप्टर, अर्ली एडोप्टर मतलब रिसेप्टेबल। ये क्या आते हैं कि जो लोकल लीडर है उनके बताने पर अपना लेते हैं। कि लोकल लीडर जैसे उनको बताया कि ये नई टेक्निक आई है तो ये उसको अपना लेते हैं। कितने होते हैं? 13.5% पॉपुलेशन होती है। Early majority, early majority deliberate, ये कॉमन पीपल को एडॉप्ट करने के बाद अपनाते हैं। मतलब ये देखते हैं कि हाँ इन लोगों ने अपना लिया, आसपास वाले लोगों को देख के, तो कॉमन पीपल को अपनाने के बाद अपना 34% पॉपुलेशन। लेट मेजोरिटी, लेट मेजोरिटी क्या है? स्केप्टिकल। ये क्या होता है कि जो उनके रिलेटिव्स हैं, उनके जो नेबर्स हैं, उनको देखते हैं कि हाँ इन्होंने अपना लिया था मैं भी अपनाता हूँ। मतलब रिलेटिव्स और जो पड़ोसी हैं उनको देखकर अपनाने वाले होते हैं लेट मेजोरिटी। ये भी 34% पॉपुलेशन है। और लेगार्ड्स, लेगार्ड्स क्या है? ये 16% है। They adopt innovation in last, मतलब ये सबसे लास्ट में इनोवेशन को अपनाते हैं। सबसे लास्ट में सबके अपनाने के बाद पड़ोसी, रिश्तेदार, जो भी आसपास के सभी लोगों ने जब अपना लिया तभी अपनाते हैं, वो क्या कहलाते हैं? लेगार्ड्स।